हेलो गाइस मेरा नाय मैं सुनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल टेकनोलोजी स्मार्ट सपोर्ट में जहां आपको हमेशा नई-नई इनफॉर्मेशन्स मिलते रहते हैं गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको वाटसप के मैसेज के बारे में बताऊंगी अगर कोई परसन आपको एक ही मैसेज करेगा तो आप उस मैसेज को वाटसप ओपिन करते ही देख लेंगे उस मैसेज को आपको ओपिन करके देखने की जरूरत नहीं पड़ती है लेकिन किसी person ने आपको 5-6 message किया हो और आप उस message को notification से भी नहीं देख पाए हो आपने उस notification को गलती से हटा दिया हो और आपको वो सारे message देखने हैं लेकिन आप चाहते हैं कि उस person को ना पता चले कि आपने उस message को देखा है मतलब उसके message में blue tick ना सो हो इसके लिए आपको कोई भी एप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है आप WhatsApp पर ही इसे सेट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं WhatsApp ओपिन कर लेते हैं उपर त्री डॉट्स के ओप्सन पर क्लिक कर लेते हैं यहाँ पर आपको सेटिंग्स का ओप्सन मिल जाएगा इस पर क्लिक कर लेते हैं अब अकाउंट्स के ओप्सन पर क्लिक कर लेते हैं यहाँ पर आपको प्राइवेसी का ओप्सन मिल जाएगा इसे ओपिन कर लेते हैं यहाँ पर आपको read receipts इस option को off कर देना है अब आपको कोई message करेगा और आप उस message को send करेंगे उसके बाद भी blue tick नहीं आएगा